Sakhi Saheli.
सभी सखियों सहेलियों को, श्रोताओं को और प्यारी बुआ आपको Sonali Pathak का सप्रेम नमस्कार।
<laughs> कितने प्यार से तुमने नमस्कार और स्वागत किया है, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत स्नेह।
जी।
और भाई हम तो ऐसा है ना कि हम तो घूम ही रहे हैं, पता नहीं कहाँ तुम लोगों ने ऐसी ऐसी जगहों का नाम लिख देती हो ना भंडारदरा कि बस लग रहा है कि देखते चलें कि क्या क्या है वहाँ पर और कितनी सुंदर सी जगह है, कहाँ है, कैसे पहुँचेंगे, है ना?
बहुत सुंदर जगह है। हम्म और बुआ जी अभी यानी एक हफ्ते के बाद तक वहाँ पे एक जुगनू महोत्सव होता है, यानी जून के दूसरे सप्ताह तक होता है, तो अगर जाना है तो जल्दी से अभी जाइए।
हम्म। अरे वाह। हम्म हम्म। कार्यक्रम हो जाने देते हैं तब ना, कि पहले ही चलें?
<laughs> निकल जाते हैं।
<laughs>
नहीं नहीं अभी मत जाइएगा।
हाँ, अच्छा। <laughs> तो चलिए इसके बारे में विस्तार से जानकारी हासिल करेंगे आज कार्यक्रम के माध्यम से, यानी Sakhi Saheli में। और और विषय भी हैं अंक विलास में, आज हम एक अंक लेकर हाजिर हैं।
जी जी। जी, और वो दिन याद करो मैं जब मनाया सरप्राइज जन्मदिन, इस विषय पर भी हम बातचीत करेंगे।
हम्म। सरप्राइज जन्मदिन तो है ही, और भी हमारे साथियों ने बताया है कि कैसे कैसे किस तरह से वो जन्मदिन मनाते हैं, उनका भी स्वागत है।
मनाते हैं। जी, और जो श्रोताओं से भी कहेंगे कि आपने किसी का मनाया या किसी ने आपका मनाया है, उस विषय पर बहुत रोचक कुछ जानकारी होगी तो आप लिख कर भेजिए।
और जी। हम्म।
हम्म।
देखिए जानकारी तो जैसी भी है आप लिखकर भेजेंगे तो अच्छी लगेगी हमें, क्योंकि हम, हम जब पहली बार सुनते हैं कोई भी बात तो अच्छी लगती है, तो आप अपनी बातें ज़रूर लिखकर भेजिए।
<laughs> जी। हम्म। और साथ ही खास दिन है आज। हम्म।
हाँ, ख़ास दिन है और ये जो है एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस है।
हम्म।
हम्म, जागरूकता तो बढ़ानी है, क्योंकि ये जो मतलब बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको कि हम आमतौर पर बीमारी मान लेते हैं, लेकिन ये एक स्थिति है, न कि कोई बीमारी है ना।
जी। हम्म, बीमारी नहीं है, तो इस बारे में जागरूक होने की ज़रूरत है।
तो किस बारे में?
एल्बिनिज्म यानी हमारे मन में एक धारणा होती है ना कि उसके चेहरे का रंग या आंखों का रंग अलग है, तो अगर हम उसे छू लेंगे तो हमें वो बीमारी हो जाएगी।
जी। हम्म। जी।
पर ये बहुत यानी गलत धारणा है लोगों के मन में, और ये सिर्फ एक स्थिति है। और एल्बिनिज्म पीड़ितों के साथ होने वाले भेदभाव को कम करने और इस बीमारी के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए प्रतिवर्ष तेरह जून को अंतर्राष्ट्रीय एल्बिनिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है।
बिल्कुल सोनाली बिटिया, देखो ऐसा है कि फिर वही वाली बात है कि ये बीमारी ही नहीं है, इसमें कोई ऐसी तकलीफ स्वयं व्यक्ति को नहीं होती है।
जी। जी।
लेकिन पहले तो उसके लक्षण बता दें कि हाँ, पूरा चेहरा सफ़ेद होता है, आँख की भवें जो होती हैं, पलकें, पलक की जो भवें होती हैं वो, अरे आ, क्या बोलते हैं इसको, बरौनी बोलते हैं, और भवें जो होती हैं, बाल होते हैं, वो सब सफ़ेद होते हैं।
हम्म जी। जी। हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे में लगता है बीमारी है, लेकिन इसमें कोई ऐसी तकलीफ तकलीफ तो समाज से होती है जब जागरूक हम नहीं हैं और हम सोचते हैं कि ये व्यक्ति क्यों ऐसा दिख रहा है, ये बच्चा ऐसा क्यों दिख रहा है, या अपना कोई साथी ऐसा क्यों दिखाई दे रहा है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर उसको जो है, क्योंकि उनके में पिगमेंटेशन नहीं होता है, क्योंकि ये जो हमारा रंग जो है ना त्वचा का, वो पिगमेंटेशन की वजह से होता है।
हम्म। जी। हम्म। मेलानिन नामक पिगमेंट से बनता है।
जी हम्म पिगमेंट्स होते हैं तो कहते हैं ना पिगमेंटेशन हो गया ज़्यादा, अगर सांवला रंग हो गया तो तो पिगमेंट्स होते हैं, उनकी वजह से होता है।
हम्म। जी। जी। हाँ, यस।
<clears throat> लेकिन हम थोड़ा सा मजाक करते हैं उन बच्चों का, या अपने साथ के जो लोग होते हैं उनका मजाक बनाते हैं, और उनको अगर बोलचाल की भाषा में बहुत जगह कहते हैं सूरजमुखी हैं ये, है ना?
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म
तो ऐसे लोगों के लिए भाई ऐसा न सोचें, हाँ, क्योंकि उनके आँखों का रंग, जी।
ना करे। हम्म। ये बहुत ही प्राकृतिक बात है। हम्म, हर किसी के शरीर में मेलानिन के पिगमेंट बहुत ज़्यादा होते हैं तो किसी के शरीर में कम होते हैं।
हम्म।
और ये जो एल्बिनिज्म जिन्हें होता है उनके शरीर में तो पिगमेंट बहुत ही कम बनते हैं या नहीं के बराबर होते हैं, जिससे उनकी त्वचा, बाल और आंखों का रंग सफ़ेद, सुनहरा या गुलाबी होता है।
जी। जी। हम्म।
हम्म।
बिल्कुल, और जिसके कारण इस बीमारी से ग्रस्त लोगों को सूर्य की किरणों को सहन करने की जो शक्ति है वो नहीं रह जाती लगभग, क्योंकि वैसे भी जो लोग ज़्यादा उन गोरे होते हैं उनको ज़्यादा तेज़ धूप लगती है, तो ज़ाहिर है कि ऐसे में उनको और भी तकलीफ़ें होती हैं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में तो होती ही है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
और ऐसा कहते हैं कि उनको त्वचा का कैंसर भी हो सकता है और छूने से नहीं होती है तो हम अभी बता ही रहे हैं, इस बात का ख्याल रखिए।
हम्म। जी। हम्म।
और जो लोग इस स्थिति में हैं उनके साथ किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं करना चाहिए, है ना?
हम्म। नहीं करना चाहिए जी। और यूनाइटेड नेशन ने वर्ष 2014 में 13 जून को इस दिन को मनाने की घोषणा की थी। और मेलानिन पिगमेंट आंखों की नसों के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसलिए इस स्थिति से ग्रसित लोगों में दृष्टि संबंधित समस्याएं भी पाई जाती है।
हम्म और ये अनुवांशिक बीमारी है या स्थिति है, और दवाइयों के उपयोग से इसके प्रभाव को कम तो किया जा सकता है, लेकिन पूरी तरह से अभी तक इस पर विजय नहीं प्राप्त की जा सकी है।
हम्म। हम्म।
और वर्ष 2024 की थीम है सामूहिक प्रगति का एक दशक, यानी वर्ष 2000 से लेकर 24 तक का ये सामूहिक प्रगति का ये सफ़र है, यानी दशक पूरा हुआ है, 10 वर्ष पूरे हो गए इसकी जागरूकता को मनाते हुए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आ, लेकिन हमें लगता है कि ये दिवस मनाने के साथ साथ हमें आसपास के अपने जो बच्चे हैं, जो भी साथी हैं आपके, उन लोगों के संग किसी भी तरीके की बातें ऐसी नहीं करनी चाहिए कि वो अपने आप को अलग थलग महसूस करें, है ना?
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हमारे बहुत सारे साथी भी इसी तरह की बातें लिख कर
हाँ, बातें लिख रहे हैं। इन्होंने लिखा है कि अनुवांशिक रूप से विरासत में मिला अंतर है जो जन्म से ही मौजूद रहता है। लगभग सभी प्रकार के एल्बिनिज्म में माता पिता दोनों में ही जीन होना चाहिए ताकि आगे चलकर आगे बढ़े, भले ही उनमें एल्बिनिज्म न हो।
हम्म।
ये स्थिति दोनों लिंगों में पाई जाती है, चाहे वो किसी किसी भी नस्ल के हों। दुनिया के सभी देशों में इसका कारण बालों, त्वचा और आँखों में <clears throat> रंजकता यानी मेलानिन की कमी हो जाती है, जिससे सूरज और तेज़ रोशनी के प्रति संवेदनशीलता कम हो जाती है।
हम्म। हम्म।
नतीजतन अल्बिनिज्म से पीड़ित लगभग सभी लोग दृष्टिहीन होते हैं और उन्हें त्वचा कैंसर होने का खतरा होता है।
हम्म।
एल्बिनिज्म के लिए मुख्य कारण मेलानिन की अनुपस्थिति का कोई इलाज नहीं है।
हम्म।
सभी लोग दृष्टिहीन नहीं होते हैं, हाँ, लेकिन चश्मा ज़रूर लगता है। जैसा हमने देखा है अभी तक तो लोगों को देखा है तो उनको दृष्टि रही है, लेकिन हाँ आंखों की तकलीफ़ ज़रूर होती होगी।
हम्म।
चश्मे तो लगे हुए देखे ही हैं हम लोगों ने आसपास।
हम्म।
तो ख़ासतौर से हमें लगता है कि अपने बच्चों में इस तरीके की बातें रखें कि कोई भी थोड़ा सा अपने से अलग थलग दिखे तो उसका मजाक ना बनाए।
हम्म। हम्म। और ये जैसे अभी दस वर्ष हो चुके हैं तो आगे और ज़्यादा जागरूक होने की ज़रूरत है।
जी। जी।
बच्चों से इस विषय पर भी खुलकर बातचीत करें कि इस तरह से अगर कोई आपके क्लास में कोई बच्चा हो, आपके साथ पढ़ता हो तो उसके साथ दोस्ती के साथ उसका व्यवहार हो।
हम्म। जी। हाँ, कुछ कुछ बच्चे इसमें जो होते हैं इससे इसके साथ जी रहे होते हैं वो बहुत तेज़ भी होते हैं, पढ़ाई में बहुत अच्छे होते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ बच्चे घर में उनकी स्थिति ऐसी रहती है कि उनको अगर बाकी सब लोग बहुत तेज़ हैं तो उन्हें खुद समझ में आता है कि वो कमज़ोर हैं, तो वो तो वैसे ही कहीं ना कहीं अपने आप को थोड़ा सा अलग समझ रहे हैं।
हम्म।
अगर हमने कर दिया तब तो फिर बिल्कुल ही कट जाएंगे ना।
वो टूट कर रह जाते हैं। तो बस हमारी ये कोशिश हो कि उन बच्चों को अपने साथ लेकर चले और उन्हें भी तरक्की करने में, आगे बढ़ने में हमारा कुछ सहयोग हो तो।
जी। जी। जी बिल्कुल, क्योंकि ऐसे में अक्सर यही देखा जाता है कि आत्मविश्वास जो वो समाप्त हो जाता है, फिर जो कुछ वो कर भी सकते हैं वो भी नहीं कर पाते।
हम्म। वो भी नहीं कर पाते। हम्म।
जी, तो ख्याल रखिए, आसपास के लोग अगर खुश रहेंगे तो ज़ाहिर है हम भी खुश रहेंगे।
जी। जी।
तो कहीं घुमाने ले चलिए पिया को, और क्या।
रूठ गए तो?
हाँ और क्या, मतलब केवल अगर पिया क्या, जो भी अगर आपके साथी रूठ गए हैं तो उनको घुमाने ले चलिए। हम तो बताते रहते हैं कार्यक्रम के माध्यम से कितनी सुंदर सुंदर जगह है, पर्यटन स्थल है, वहाँ ले जाते हैं हम।
तो भंडारदरा घूमने चले?
हाँ बिल्कुल, अभी तो तुमने बताओ इतनी रूठा मनाई सब चल रही है, रूठना मनाना तो, तो चलना ही पड़ेगा ना। है, प्रवरा नदी के तट पर स्थित है ये तो।
हम्म भंडारदरा महाराष्ट्र में सह्याद्री पर्वत श्रृंखला में बसा एक हिल स्टेशन है और भंडारदरा पुणे से 171 किलोमीटर दूर स्थित है और नासिक से 72 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और रेल मार्ग से जाने के लिए इगतपुरी रेलवे स्टेशन सबसे नज हम्म।
सबसे नज़दीक है जी हाँ। और इगतपुरी से 35 किलोमीटर की दूरी पर है। हवाई मार्ग से अगर आपको जाना है तो निकटतम हवाई अड्डा जो है वो छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, यानी मुंबई आ जाइए बस, और क्या।
मुंबई। जी जी मुंबई आ जाइए और वहाँ से फिर टैक्सी से जा सकते हैं, ट्रेन से जा सकते हैं।
और हाँ, रोड से बस भी जाती होंगी है ना?
हम्म। जी जी <laughs> जाते हैं ना।
अच्छा।
और सड़क मार्ग से पुणे, मुंबई, नासिक से आप बस या टैक्सी लेकर भंडारदरा जा सकते हैं और यहाँ का कम तापमान, जलवायु, हरियाली, झरने पर्यटकों का मनमोह लेते हैं।
हम्म, तो शुरुआत करते हैं। अभी तो रास्ता वास्ता हम लोगों ने बता दिया क्योंकि यहाँ पर चलते हैं वार्थर झील, और ये जो है सबसे प्रसिद्ध है।
<laughs> हम्म।
यहाँ के आसपास का इलाका जो है रमणीय दृश्यों से भरा हुआ है। पौराणिक मान्यता के अनुसार ये स्थल जो है अगस्त्य ऋषि का निवास स्थान भी माना जाता है।
हम्म।
ये भी हमारे साथियों ने लिखकर भेजा है।
जी, और साथ ही राधा फॉल्स, विल्सन डैम से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर स्थित राधा फॉल्स सैलानियों के आकर्षण का केंद्र है। यह जलप्रपात 45 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और इस जलप्रपात के सहारे प्रवरा नदी 170 फीट की ऊंचाई से गिरती है।
हम्म, कितनी सुंदर लगती है ना?
यानी बहुत विहंगम दृश्य होगा वो।
हम्म, इसके अलावा माउंट कलसुबाई को सह्याद्री पहाड़ी श्रृंखला की सबसे ऊंची पर्वत चोटी माना जाता है और 1646 मीटर की ऊंचाई वाली इस चोटी का इस्तेमाल मराठा साम्राज्य द्वारा दुश्मनों पर नज़र रखने के लिए किया जाता रहा है।
कलसुबाई। हम्म।
और अब अगर आपको अब इस समय तो भाई नज़र नहीं रखना है आपको <laughs> हम आज़ाद हो चुके हैं।
हम्म। जी। जी।
हाँ, ट्रैकिंग का जो आप आनंद ले सकते हैं, अगर आपको उसका शौक है तो यहाँ ज़रूर पधारिए।
हम्म, साथ ही विल्सन डैम या बांध,
हाँ, यही तो हम कहने वाले, तुमने विल्सन डैम से जो है उसकी दूरी तो बता दी हो, विल्सन <laughs> डैम हमने कहा तुमने तो बताया नहीं कि विल्सन बांध कहाँ पर है। हम्म।
ये बहुत ही लोकप्रिय पर्यटन स्थलों में से एक है यहाँ के।
जी।
और यह बांध समुद्र सतह से 750 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, जो अम्ब्रेला फॉल के निकट स्थित जाना जाता है। यानी अम्ब्रेला फॉल है उसके पास में ही विल्सन डैम है। हम्म।
हाँ, हम पहले उसके पास वाली जगह बताते हैं, अब अम्ब्रेला फॉल शायद बाद में बताएंगे <laughs> क्योंकि पहले हमने बताया राधा फॉल्स जो था Will, Wilson dam के पास में, अब विल्सन ऐसा तो पहले क्यों नहीं विल्सन डैम बताया?
हम्म। हम्म। यानी सब पास पास ही है बुआ जी। हम्म। हाँ, और वहाँ पे जो और वहाँ पे जो टूर गाइड होते हैं ना, हम्म, उन्हें कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं।
हाँ।
हम जहाँ रुके हैं वहाँ से वो सबसे नज़दीक जो होगा वहाँ लेकर जाएंगे, उसके बाद में आगे की ओर।
जी। हम्म। ओ हो हो, क्या बात है।
<laughs>
तो चलते हैं रतनगढ़, और ये जो है यहाँ साथ में ही यहीं पर स्थित है पास में रतनगढ़ और हरिश्चंद्र फोर्ट है, और इसकी भी सैर कर सकते हैं आप।
और हरिश्चंद्र। हम्म। हम्म।
भंडारदरा प्रकृति के बीच शांति और रमणीय वातावरण के लिए बहुत बेहतरीन स्थान है, लेकिन भाई किला है तो आप उसको भी देखिए, उसका भी मज़ा लीजिए।
हम्म। जी जी। और सबसे महत्वपूर्ण बात है बुआ जी कि भंडारदरा में मई के महीने से जून महीने के मध्य तक जो ये जो एरिया है, जो इलाका है, सूर्यास्त से लेकर मध्य रात्रि तक जुगनुओं से चमकने लगता है।
जी। हम्म। जी। हाँ। क्या बात है।
और इस विहंगम दृश्य को देखने के लिए दूर दूर से पर्यटक यहाँ आते हैं, यानी विदेशों से भी लोग आते हैं इसे देखने के लिए।
क्योंकि इतने ढेर सारे जुगनू एक साथ नहीं दिखाई देते हैं, और ये प्रकृति का जो कहते हैं ना चमत्कार ही है कि आपको अंधेरी रात में भी जुगनू जो टिमटिमाते हैं तो बहुत सुंदर दृश्य उत्पन्न करते हैं।
हम्म। जी। हम्म। बहुत सुंदर। हम्म।
तो इसका आनंद आप लीजिए और यहाँ पर आप रह सकते हैं, थोड़े दिन रह के मज़ा लीजिए, ऐसा नहीं कि बस आए और देखे और चले गए।
जी जी।
मानसून आने के ठीक पहले ये जुगनू जो है अपनी चमक बिखेरते हैं, और मानसून के पहले का समय जो है इनके प्रजनन का समय होता है, तो जाहिर है कि इनकी संख्या जो है वो बहुत बढ़ जाती है, तो पूरा वातावरण जो है जगमग जगमग होता रहता है।
जी। जी, और इस समय आप लाखों की तादाद में जुगनुओं को देख सकते हैं।
जी।
ऐसा लगता है कि लाखों तारे आसमान से धरती पर उतर आए हों और इस अद्भुत दृश्य का आनंद ज़रूर उठाइए, पर इन नन्हे जीवों को हानि ना पहुंचाए। हम्म।
हाँ, वैसे कोशिश ये रहती है कि जुगनुओं को हम लोग हाथ में लेते हैं, देखते हैं कि कैसे ये चमक रहे हैं, कैसे इनके पंख खुलते हैं तो टिमटिमाने लगते हैं, बिल्कुल दिए की तरह टिमटिमाते हैं ना, बड़ा अच्छा लगता है।
हम्म। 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 जी जी।
लेकिन हाँ।
पर बचपन में हम ऐसे एक दो चार दिखते हैं, पर इतने लाखों की तादाद में नहीं देखे ना।
जी, नहीं देख पाते।
हम्म।
तो इस जगह पे जब अगर आप फ़ोटो खींचें तो कैमरे का फ्लैश लाइट न रख जलाएं, क्योंकि जुगनू परेशान हो जाएंगे।
और आपको शोर शोर भी नहीं करना चाहिए। जो वातावरण प्राकृतिक है उसको वैसे ही रहने देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जो हम बार बार कहते हैं कि किसी भी आप स्मारक में जाएं तो वहाँ पर निशानी न छोड़ें, ऐसे ही प्राकृतिक वातावरण में अगर जाएं तो वहाँ की जो भी आवाज़ है, जो ध्वनि है, उसको महसूस करें, उसका आनंद लें, न कि अपनी ध्वनि से उसको ख़त्म कर दें, है ना?
हम्म। हम्म। जी। जी जी जी। और है ना वो रात का वक्त है और फिर अब कैमरे का फ्लैश भी बंद करना है तो इतनी ज़्यादा वो फ़ोटो बहुत अच्छी नहीं आती है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो कोशिश हो कि हमारी जो आँख के कैमरे हैं उसमें से ही उसे अपने अंदर समाहित कर ले, सहेज के रखे और ये जो है ना हमेशा के लिए यादगार हो जाएगी।
उसका मज़ा लें। <laughs> जी। याद बनाया।
और है ना बहुत सारे लोग है ना बहुत परेशान भी करते हैं कि कोई बोतल लेके जाते हैं उसमें उन जुगनुओं को इकट्ठा करते हैं, कुछ कपड़ों के ऊपर डालते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें क्योंकि क्या है ये प्रकृति है, उसे हमें सहेज कर रखना है।
जी। हाँ। भर लेते हैं। जी जी। हम्म।
हम्म।
बिल्कुल जैसी है जहाँ पर है उसको वैसे ही छोड़ दीजिए, दूर दूर से उसका मज़ा लीजिए और जिसने बनाया है यानी कुदरत का जो करिश्मा है उसके आनंद लीजिए और जितनी हो सके उस उतनी सराहना कीजिए और पूरा आनंद लीजिए और आंखों में उसको समा कर वापस आ जाइए।
हम्म। करिश्मा है। जी। जी जी।
हम्म तो ओ सनम तेरे हो गए हम।
हम्म।
तो यहाँ पर मैं बोलते हैं जब हम एक रहते हैं, लेकिन हम बोलते हैं जब दो हो जाते हैं।
हम्म।
लेकिन बहुत सारी जगहों पर स्थानीय तौर पर हम जो है एक को भी कहते हैं, यानी मैं को भी हम लोग हम कहते हैं।
हम्म। हम भी कहते हैं।
तुम्हारी बुआ ही कहती हैं, देखो भाई ऐसा है कि हम तो यही बोलते हैं और अब यही आदत है, यही तो हम कह रहे हैं।
जी। पर हमें अच्छा लगता है बुआ जी।
<laughs> अब देखो सामने बैठे हैं, अच्छा लगे या बुरा, कहना तो पड़ेगा, क्योंकि पता है कि बुआ अगर जरा सा आंख तरेर देंगी तो तुम लोग डर जाओगी, इसलिए बोल देती हो।
नहीं ऐसी बात नहीं है, जब हम बोलते तो उसमें एक एक मिठास की अनुभूति होती है और ऐसा लगता है कि हमें भी साथ लेकर चल रहे हैं।
हम्म हम्म जी। हाँ, ये बात तो है। और यहाँ पर जब हम बैठते हैं तो वाकई एक जो हम प्रतिनिधित्व करते हैं विविध भारती का, तो जाहिर है कि पूरा एक संस्थान है।
हम्म। हम्म हम्म।
खैर हम लोग भाई हम तो इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हम सबको एक आंख से देखते हैं, कोई दो भेद नहीं है, सब लोग एक से बिल्कुल हमारे लिए हैं बराबर से, एक आंख से देखना यानी कि सबको समान प्यार करना, सबके साथ समान व्यवहार करना।
है ना? हाँ हाँ हाँ। हम्म।
तो जाहिर है हमारे साथी समझ गए कि हम अंक विलास में जी हाँ।
पहुंच चुके हैं। <laughs> और ये एक जो है न्यूनतम अंक होने के कारण एक को इकाई माना जाता है और विज्ञान के सभी पक्षों में परिभाषा हो या सूत्र, इस इकाई का भरपूर प्रयोग किया जाता है।
हम्म। जी।
इस एक से अनेक बड़ी बड़ी समस्याओं के हल निकाल लिए जाते हैं।
हम्म एको ब्रह्मास्मि एको अहम कहते हैं ना, तो इसके लिए बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
ये भी कहा जाता है एक साध है सब सध है सब साधे सब जाए, ये भी बात बहुत बड़ी है।
हम्म। हम्म।
और ये अंक की जब बात आती है तो एका एकया द्वै विनिश्चत्य
हम्म।
त्रिशन ये है त्रिंश्र चतुर्भिर्वशम कुरु हित्वा।
हम्म।
ये इन्होंने लिखा हुआ है कि मतलब एक जगह कहीं हमने पढ़ा था कि एक बुद्धि से क्या होता है, दो कर्तव्य अकर्तव्य का निश्चय करके चार यानी कि साम दाम दंड भेद से तीन को वश में किया जा सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तीन क्या है?
हम्म।
शत्रु, मित्र और उदासीन। आप तीनों को वश में कर सकते हैं।
हम्म। कर सकते हैं।
ये है अंकों का महत्व।
हम्म।
<clears throat> तो एक तो एक से ही शुरू होता है। वैसे भी कहते हैं हम अकेले चले थे, कारवां बन गया, है ना। <laughs> तो एक जब अकेला चलता है, यूँ तो कहते हैं कि हम दुनिया में अकेले आए हैं, यानी एक अकेला ही आता है।
और जाना भी अकेले ही है। हम्म, है ना?
हम्म, लेकिन दो तो बनना पड़ता है, तब एक और जन्म लेता है।
हम्म। हम्म। सचमुच।
जी
और हिंदी मास की एक तिथि को प्रतिपदा कहते हैं।
जी, पहली तिथि को, है ना।
जी जी जी।
इसको बहुत सारी सामान्य स्थानीय भाषा में एकम भी कहते हैं कि आज एकम है।
हम्म। सचमुच। हम्म।
जी, और ऐसे ही अलग अलग दिनों में जो एक एक तारीख होती है उसका अपना अलग महत्व है।
जी।
कार्तिक मास की अगर हम बात कर रहे हैं तो शुक्ल पक्ष की जो प्रतिपदा होती है ये बहुत बड़ा त्यौहार है।
हम्म।
गोवर्धन पूजा या अन्नकूट के नाम से इस दिन मनाया जाता है।
हम्म।
और इसके साथ साथ चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की जो प्रतिपदा होती है वो होली के रंग का दिन है।
हम्म।
तो यहीं से नववर्ष शुरू हो जाता है जो हजार रंगों की बौछार करता है, है ना।
हम्म, यानी हाँ, सचमुच। और लोक जीवन में एक सितारा आसमान में देखना शुभ नहीं माना जाता है ना?
अरे हाँ, ये बचपन में बड़ी पता नहीं किंवदंती थी कि सच था। हम लोग ऐसे एक देख लेते तो फिर बैठे रहते थे, बैठे रहते थे छत पर कि जब तक कि दूसरा ना दिख जाए।
जाए हाँ।
हालांकि बहुत से लोग कहते थे एक देखा तो यानी कि राजा हो जाओगे।
<laughs> और जब एक तारा टूटता था तब भी है ना, हम जो विश मांगेंगे वो पूरी हो जाती थी।
हम्म हम्म जी, पूरी हो जाती है।
तो बचपन में तो हम बस ये अच्छे नंबर से पास कर देना भगवान जी। <laughs> ये कहते हम्म।
बिल्कुल सही बात है। और वहीं से जब एक तारा जो है जिसकी बात आई तो फिर एक यंत्र याद आता है, यानी साज बन जाता है एक तारा, जिसमें एक तार होता है जो मीरा के हाथों में पहुंच गया, है ना।
हम्म। और संतों में एक तारा भजन गाने के लिए शुरू से ही लोकप्रिय वाद्य रहा है।
तो हम्म, और अगर हम बात करें कि बहुत सारे इसमें जो है मुहावरे हैं जो एक से बने हुए हैं, तो उनकी हम बात करेंगे।
हम्म।
और हमारे साथी लिख रहे हैं कि Sakhi Saheli एक ऐसा मंच है, इसके बारे में खैर बाद में बात करेंगे।
हम्म। हम्म।
हमारे दूसरे साथियों ने जो भेजा है संदेश वो पहले बता दिया जाए।
जी। हम्म। अंक विलास एक और एक ग्यारह, ईश्वर एक है, जीवन एक बार ही मिलता है, एक से बढ़कर एक, एक सूरज एक चंदा।
हम्म
क्या बात है।
हम्म जी हाँ, बिल्कुल एक धरती है, एक आकाश है।
हम्म।
और <clears throat> बिल्कुल जो हम लोग प्रकृति में देखते हैं, हमें तो लगता है कहीं ना कहीं हम सब जो है बिल्कुल अकेले एक से बने हुए हैं, कोई बहुत दूसरा पूरी तरह से डुप्लीकेट नहीं मिलता है, है कि नहीं?
हम्म। हम्म, बिल्कुल सब अलग अलग एक हैं, पर उसमें अनेक में एक अलग ही है ना।
जी हाँ, बिल्कुल।
जी।
हमारे साथी ने लिखा है अंक विलास एक, मैं एक ही हूँ और बहुत हो जाऊंगा, इस उद्घोष के ईश्वर से ईश्वर भी अपने को हम हम में बांट और साट रहा है। इस दृष्टिकोण से एक वास्तविक स्वरूप में एक महत्वपूर्ण अंक है। आ, माना जाता है कि अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ता, लेकिन ध्यान रहे कि वहीं पर यह भी कहा गया है कि खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से खुद पूछे तेरी, बता तेरी रजा क्या है। आश्चर्य तो यह है कि दोनों में ही कर्म करने की बात है। वैसे ये भी स्पष्ट है कि जहाँ एक और एक और एक दो होते हैं, वहीं दूसरी ओर एक और एक ग्यारह भी होते हैं, एक और एक ग्यारह भी होते हैं।
हम्म।
फिर एक से ही अनेक होकर भले ही हम लोग अपने अनेक परिवार बना ले रहे हैं, किंतु बना तो एक से ही रहे हैं ना। इस दृष्टिकोण से एक से एक से बढ़कर अपने अनेक नेक अनेक कार्य विदित क्या जग जाहिर है।
हम्म। <laughs>
आवश्यकता बस केवल अपने पर जाहिर होने भर की ही है।
हम्म।
तो ये समझना होगा। हालांकि हमारे एक साथी ने ये भी लिखा है कि भाई कोई अकेला नहीं आया है दुनिया में, ना तो अकेला जाएगा, सब आए हैं, लेकिन यहाँ पर समुदाय में रहना ही पड़ता है।
हम्म। हम्म।
ऐसा कोई नहीं कह सकता कि मैं अकेला आया हूँ, लेकिन जब जन्म लेते हैं तब तो अकेले ही जन्म लेते हैं ना। हम्म,
हम्म, वही तो बुआ जी।
यही बस सोचने की बात है, देखने की बात है कि हम क्या देखते हैं और क्या नहीं देखते हैं।
हम्म।
हम्म, तो हम लोग बात कर रहे हैं एक ओंकार पे।
<laughs>
एक एक ओंकार होता है, इसीलिए सत्य भी एक ही होता है।
हम्म। हम्म।
असत्य जब होता है तो उसके लिए बहुत सारे चीज़ों का सहारा उसको लेना पड़ता है।
हम्म।
सत्य हमेशा अकेला चलता है, एक होता है वो। और इसीलिए कहते हैं कि झूठ जब बोलते हैं तो उसके संग एक झूठ के लिए हज़ार झूठ और बोलने पड़ते हैं, है ना।
झूठ बोल। पर कभी कभी ऐसा भी हो जाता है बुआ, जो सत्य बोलने वाले रहते वो अकेले भी हो जाते हैं।
जी हाँ, लेकिन वो हार नहीं मानते और उन्हें ज़्यादा दूर तक वो चलते हैं, ये भी तो बात है।
हम्म। हम्म। हम्म, ये बिल्कुल सत्य है।
झूठ ज़्यादा दूर तक नहीं चल पाता और जहाँ ज़्यादा लोग जब साथ में चलते हैं तो ज़ाहिर है कि फिर आप कहीं ना कहीं कमज़ोर भी पड़ जाते हैं।
हम्म। जी जी जी।
हम्म?
और हमारे साथी लिख रहे हैं कि अंक विलास, अंक एक को ईश्वर की एकता या ब्रह्मांड की एकता के प्रतीक के रूप में भी देखा जाता है।
जी। जी बिल्कुल।
और तर्कशास्त्र में अंक एक का प्रयोग सत्य के प्रतीक के रूप में भी होता है।
हम्म, यही जो हम लोग अभी बात कर रहे थे, ये बात बिल्कुल सही है।
जी। हम्म।
और लक्ष्य की बात करें तो एक लक्ष्य हो तो फिर दूसरा कुछ नहीं दिखना चाहिए, तब जाकर हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाते हैं।
हम्म।
यानी एक एक ही होता है और सबसे ऊपर होता है।
हम्म। सबसे ऊपर होता है।
और सबसे ऊपर की बात करें तो हमारे साथी ने बड़े प्यार से लिखा है कि विविध भारती एक ही रेडियो स्टेशन है जो मेरे घर में हमेशा चलता है।
क्या बात है, <laughs> धन्यवाद।
<laughs> जी।
और हमारे एक साथी लिखते हैं, गुजराती भजन है, एकलाज आवया मनवा एकला जवाना साथी विना संगी विना। मतलब इस जग में अकेले आए हैं और अकेले ही जाना है, बिना साथी बिना संगी।
जी।
हम्म।
हम्म, बिल्कुल सही बात है। और कार्यक्रम के बारे में जो हम चर्चा कर रहे थे, हमारे साथी ने लिखा है, अंक विलास में एक की बात करूं तो आज तक Sakhi Saheli प्रोग्राम प्रस्तुत करने कोई उद्घोषिका अकेली नहीं आई, साथ में एक का साथ ज़रूर होता है, एक से भले दो।
हम्म।
एक और एक मिलकर ग्यारह होते हैं, साथ ही हाथ बढ़ाना साथी रे, एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना।
हम्म।
वैसे शून्य की कोई कीमत नहीं होती, अगर उसके आगे एक खड़ा हो जाए तो उसकी कीमत दस गुनी बढ़ जाती है।
क्या बात है।
वाह, क्या बात है, बिल्कुल सही बात आपने कही।
हम्म।
और ऐसे तमाम मुहावरे हैं, जैसे कि हमने शुरुआत में कहा था कि एक आंख से देखना, वहीं एक होता है कि अगर आप बहुत लोकप्रिय हैं, बहुत सक्षम हैं, तो सारे लोग आपको पूछते हैं, फिर कहा जाता है एक अनार सौ बीमार, भाई कहाँ कहाँ व्यक्ति ये जाए, है कि नहीं?
हम्म। और साथ ही एकता में शक्ति, जैसे एल्बिनिज्म दिवस की भी इस बार की थीम है ना कि एकता, तो एकता में शक्ति, अगर हम सब साथ मिलकर चले, यानी एक और एक ग्यारह होना, अगर हम सब साथ मिलकर चले तो कोई हमारी तरफ बुरी नज़र से नहीं देख सकता है।
जी। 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 नहीं देख सकता, यानी कि एक एक मिलकर दो मत बनिए बल्कि ग्यारह बनिए तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म।
और एक प्राण दो शरीर होता है जब घनिष्ठ मित्र होते हैं, या यूं कह सकते हैं कि हमारे कार्यक्रम में जो सक, दो सहेलियां बैठती हैं वो एक प्राण दो शरीर होती हैं जब कार्यक्रम करते हैं तो।
हम्म। हम्म।
हम्म, लेकिन कभी भी भाई हम एक की दस नहीं बताते हैं, ये बात तो सही है, है कि नहीं?
और और एक की दस जो बहुत बताते हैं उसमें नमक, मिर्ची, मसाला <laughs> और फिर है ना वो जो पांचवें छठवें इंसान को और कुछ अलग ही रेसिपी मिल जाती है उसकी।
बहुत सारे लोग बताते हैं एक की दस दस ना, स्वाद आ जाता है लेकिन। हाँ। हम्म। हाँ, तो बिल्कुल ऐसा ही होता है जब वो मतलब अपने मन से उसमें, जैसे अब आप छोटा सा एक चित्र ही अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे इसमें प्रयोग भी होते हैं, उस पर कभी और चर्चा करेंगे।
हम्म।
जैसे उनको दिखाया गया, उनसे कहा गया दूसरे को बताओ इसमें क्या था, तो उसमें सिर्फ अगर नदी और केवल एक झोपड़ी थी, लेकिन वो पहाड़ भी बता देंगे, अगला उसमें सूरज भी जोड़ देगा, फिर अगला बताएगा नहीं चिड़िया भी उड़ रही, घास भी थी, चिड़िया भी उड़ रही थी, क्योंकि बचपन में उन्होंने जो बनाया था वो वही तस्वीर बताते हैं।
उसमें घास भी थी।
तो ऐसे ही होता है, एक की दस बता दी जाती है।
हम्म।
और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सबको एक लाठी से हाँकते हैं।
हम्म। हम्म।
अब इसका दो मायने होता है, हमें जो लगता है, तुमको क्या लगता है?
बोल बताइए। हम्म।
नहीं एक तो
नहीं पर आप थोड़ा बताइए तो।
हम्म क्या?
हम्म बताइए ना, यानी उसका क्या?
देखो अक्सर ऐसा मानते हैं कि सबको एक लाठी से हाँकना यानी कि सब लोग को एक आंख से ही देखते हैं, है ना, मतलब पूरा कोई ऐसा नहीं, भेदभाव नहीं है।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि अच्छे बुरे सबको एक ही लाठी से हाँक दिया इन्होंने, थोड़ा सा तो हाँ, मतलब दुर्व्यवहार नहीं, मतलब जो भी व्यवहार है थोड़ा सा तो आप अंतर रखिए कि कोई अगर बहुत अच्छा है घर में तो थोड़ा सा उसको ज़्यादा सम्मान दीजिए, या उम्र ज़्यादा है तो उनको वैसा करिए, थोड़ा सा जो कम वो सुनता है तो उसको थोड़ा डांट फटकार भी दीजिए।
यानी सबके साथ दुर्व्यवहार करते हैं। हाँ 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 हाँ। हम्म।
वो कहते हैं सबको एक ही लाठी से डांट पड़ी तो सबको डांट ही दिया इन्होंने, ये नहीं देखा कि वो तो अभी काम करके आ रहा था बेचारा, उसको नहीं डांटते।
यानी वो अगर वो गुस्सैल स्वभाव के हैं तो सबके ओर, हाँ, सबको सबके ओर गुस्सा ही करेंगे वो, है ना?
हाँ हाँ, सबको एक ही आंख से देखेंगे, ये बात भी होती है, बिल्कुल सही बात है।
हाँ।
तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं और और भी बहुत पुरानी पुरानी हैं कहावतें, और बहुत पुरानी है ना, आज पता नहीं उतनी सामयिक है कि नहीं।
हम्म। बहुत बहुत पुरानी भी है जैसे हैं।
कौन सी है ये?
जी जी।
एक
जैसे एक धेले की बुढ़िया और टका सर मुंडवाई का, यानी कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया, आजकल की भाषा में अगर बोले, है ना, तो ये हम्म।
हम्म, खर्चा रुपया ये कहें तो तो ऐसी ऐसी कहावतें हैं। और हम चलते हैं फिर यादों के झरोखे में चलते हैं कि आपने जब जन्मदिन आपका किसी ने मनाया या आपने किसी अनोखे तरीके से मनाया, वो हमें लिखकर भेजिए।
हम्म।
बहुत सारे साथियों ने लिखकर भेजा भी है।
जी, तो हम लोग बात कर रहे थे, वैसे तो जन्मदिन पर आने वाले थे लेकिन अभी <laughs> बात पूरी नहीं हुई थी एक की, क्योंकि हमने जो बात करते हैं कि प्रथमेश जिनकी बात करते हैं वो प्रथम पूजनीय हैं, जो प्रथमेश, उन्हें एक दंत भी कहा जा गया है, यानी एक दांत वाले गणेश जी की बात चल रही है।
हम्म एक हम्म। जी। जी।
और ऐसे बहुत सारे नाम हैं, एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति, एक ही ब्रह्म है, दूसरा कोई नहीं है, है ना?
जी। और जैसे गणेश एकदंत है तो उनके पिता के भी तमाम नामों में से एक नाम एक लिंग भी है।
जी।
और उदयपुर के निकट एक लिंग जी का एक भव्य प्राचीन मंदिर न केवल राजपूतों की शाश्वत निष्ठा का केंद्र है वरन सारे भारत का भावना बिंदु भी है वो।
जी, जब एक की बात आती है तो भक्त एक नाथ का भी नाम अपने आप, संत जो हुए महान संत भक्त कवि, उनका नाम भी याद आ जाता है। और ऐसे ही एकलव्य जो है वो भी हमारे लिए एक निष्ठ प्रतीक हैं और प्रतिनिधित्व करते हैं ऐसे कि जिन्हों जिनको कि कुछ भी सुविधा नहीं मिली उसके बाद भी उन्होंने अपना नाम अमर कर लिया।
हम्म। जी, साथ ही एक की बात चलती है तो उस मुरली के माधुरी से सारा विश्व बंधा हुआ है।
जी।
कोई भी सांस और आवाज़ उस बांसुरी की भाषा और भावों को छू तक नहीं पाए और वो एक वंशी है, एक ही है कृष्णवंशी।
जी हाँ, ये भी बात है। और चलते हैं नाटक की ओर।
हम्म।
एक ही अंक में समाप्त होने वाले संक्षिप्त नाटक को जो एक अंक में हो, जिसमें पर्दा न उठे हटे, एक ही दृश्य में जो समाप्त हो जाए उसे एकांकी कहा जाता है।
हम्म।
और ऐसे बहुत सारे एकांकी हैं जो लिखे गए हैं। ऐसे ही आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलित है कि एक ही व्यक्ति स्टेज पर आता है और वो पूरी नाटक करके चला जाता है।
हम्म।
उसे मोनोलॉग भी जैसे कहते हैं ना कि खुद, हाँ, उसको पूरा करके चले जाते हैं।
जी जी मोनो एक्टिंग हम्म।
तो बहुत सारी चीज़ें और भी जो हैं उसमें जुड़ गई हैं अब तो ना।
हम्म और साथ ही एक कहावत भी है ना बुआ जी, सौ सुनार की एक लुहार की।
जी। जी। हाँ, ये हमारे साथी ने लिखकर भेजा है, सौ सुनार की एक लोहार की।
<laughs>
तो इसके लिए एक लोहार की बात जब आती है तो यानी कि आपकी बात इतनी वज़नदार होना चाहिए कि आपको ज़्यादा बोलने की ज़रूरत ना पड़े, बस एक बार बोले, हाँ, एक दिया और बस हो गया काम, सब लोगों को समझ जाना चाहिए।
हम्म ज़रूरत नहीं है, बस एक हथौड़ा। तो इत, तो हमारा व्यक्तित्व भी इस तरह प्रभावशाली हो अगर तो क्या कहने ना।
बड़ा मुश्किल है वैसे, है ना?
<laughs> हाँ वैसे पर हम लोग है ना ऐसे कोई हो सामने तो उनसे बहुत प्रभावित भी हो जाते हैं ना बुआ जी कि क्या एक ही तब से चुपचाप बैठे थे पर एक शब्द उन्होंने बोला और सब पर भारी था।
हम्म। जी।
तो हम्म।
क्या बात है। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि अ, सुना जाए ध्यान से।
हम्म।
हालांकि अब सुनने की बात आती है तो कान दो है, और इसके लिए कहा जाता है कि अ, बोलो एक जब सुन लो दो, क्योंकि खुदा ने ज़ुबा दी है एक और कान दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ज़ुबा तो एक ही मिली हुई है, इसलिए इसका बहुत सोच समझ कर प्रयोग करना चाहिए।
हम्म क्या बात है। हम्म इस्तेमाल करें।
अंक की बात जब आती है तो ज़ुबान तो एक ही है, मन एक है हमारा, दिल एक है, आत्मा एक है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसी बहुत सारी जो जो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो एक ही हैं, है ना?
एक ही है ना। जी जी जी।
<laughs> तो ऐसे ये जो है इस बात पर ज़रूर ध्यान रखना चाहिए, बोलते वक्त हम क्या बोल रहे हैं इस बात का ख्याल रखना चाहिए, है ना?
हम्म।
हम्म तो भाई नीयत की जब बात आती है तो बहुत सारे लोगों की नीयत ऐसी होती है कि किसी को खुश कर दिया जाए और इसी में मौका मिलता है जब तो कुछ इस तरीके से सरप्राइज़ दिया जाता है तो वाकई खुशी जो है वो दुगनी हो जाती है, बहुत छोटी सी ही हो, कोई भी चीज़ हो।
हम्म। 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 सचमुच।
और जो हाँ।
भले एक चॉकलेट भी मिल जाए ना तो हम खुश हो जाते हैं, भले कितनी उम्र कितनी भी बड़ी हो जाए, है ना?
जी। क्योंकि हाँ बिल्कुल सही बात है, मतलब यानी कि जिस चीज़ की आपने उम्मीद नहीं की थी, जो आशा नहीं की थी, वो जब मिलता है, इसीलिए शायद कहते हैं कि उम्मीद करना ही नहीं चाहिए।
जी। हम्म। <laughs>
हमेशा जब भी जो मिलेगा वो खुशी देगा।
जी जी।
सही बात है।
हमारे एक साथी लिखते हैं, वाह ये तो मुझे कोरोना डेज़ की याद दिला दी।
जी।
कोरोना पीरियड में मेरे दोस्तों ने और मेरे कलीग्स ने मुझे मेरे बर्थडे पर सरप्राइज़ दिया। मुझे तो ज़रा भी उम्मीद नहीं थी और उन लोगों ने सारा इंतज़ाम खुद ही करके मेरे घर आकर मुझे सरप्राइज़ किया था और वो बर्थडे मेरी लाइफ का सबसे अच्छा बर्थडे सेलिब्रेशन हुआ जो मुझे ज़िंदगी भर याद रहेगा। विविध भारती के माध्यम से मैं उन लोगों को तहे दिल से शुक्रिया बोलती हूँ, दोस्त और कलीग हो तो ऐसे हो।
क्या बात है।
हम्म।
अ, वैसे हमारे साथी अलग अलग ढंग से बता रहे हैं, जन्मदिन सदैव एकदम साधारण ढंग से मनाते हैं, उस दिन विशेष पूजा अर्चना करते हैं, भगवान को पुष्प अर्पित करते हैं, प्रसाद चढ़ाते हैं, घर में परिवार में जो बड़े होते हैं उनको प्रणाम करते हैं और बाहर रहते हैं जो लोग उन्हें फ़ोन उनसे फ़ोन पर आशीर्वाद प्राप्त करते हैं।
हम्म।
तो ऐसे भी जन्मदिन मनाते हैं, बहुत अच्छी बात है।
जी। और
और वाकई जिसको आप फ़ोन करते होंगे ये तो उनको सरप्राइज़ मिलता होगा, है ना?
जी, और सरप्राइज़ जन्मदिन की खुशी अभी दो दिन पहले मेरी बेटी का जन्मदिन मैंने अपनी भावनाएँ लिखकर व्यक्त किया और उसकी पसंद का गाने का वीडियो भेजकर, क्योंकि वो परदेश में रहती है, उसकी खुशी देखने लायक थी, सुनने लायक थी, खुशी में रो दी और बात भी नहीं हुई, लेकिन वह पल यादगार बन गया।
हम्म, बिल्कुल सही बात है।
क्या बात है।
हमारे साथी ऐसे ही लिख रहे हैं कि मेरे बच्चे रात 12 बजे तक जागते रहे और मुझे कुछ भी नहीं पता था, वो दिन याद आ रहा है।
हम्म।
और, और रात को जैसे ही 12 बजे केक लेकर मेरे पास आए, मुझे विश किया, सच में उन दोनों ने मुझे हैरान कर दिया, मेरी आंखों में से आंसू निकल पड़े खुशी के।
हम्म।
तो ऐसा तो होता है।
क्या बात है। <laughs> और एक हमारे साथी दसवीं की बोर्ड परीक्षा में पास हुए और घर में सब खुश थे। दादाजी ने सभी को समोसे और जलेबी खिलाई। मैंने भी खूब मिठाई खाई, शायद इसलिए मैं आज भी चोरी चोरी किचन में जाकर गुड़ चीनी बताशा या कोई भी मीठी चीज़ खा लेता हूँ। <laughs> हम्म, एक साथी, मैंने मेरे दोस्त को कभी बताया नहीं था कि मेरा जन्मदिन है, पर उसने एक बार मेरी मन से पूछकर, माँ से पूछकर मेरे जन्मदिन के दिन अचानक मेरे घर आकर मुझे सरप्राइज़ दिया और ये जानकर काफ़ी अच्छा लगा कि उस दोस्त को मेरे जन्मदिन की आ,
ऐसे ही हाँ साथी क्या लिख रहे हैं? माँ से पूछकर, हाँ। हम्म। पर्वती मुझे सरप्राइज देना, अच्छा पार्टी।
सर पार्टी पार्टी मुझे सर, सरप्राइज़ देना था उसे, और उसे अचानक आकर सरप्राइज़ दे दिया और मैं चौंक गया कि उसे बताया तो बताया, किसने बताया।
चौंक गए क्योंकि अच्छा उसको जन्मदिन किसने बताया? भाई इन्होंने अंग्रेज़ी में लिखा है यानी रोमन में लिखा है, इसे थोड़ा सा मुश्किल हो रही है हम लोगों को।
जी हम्म।
और सरप्राइज़ जन्मदिन तो कभी नहीं मनाया, लेकिन अगले साल हमारी शादी की पचासवीं सालगिरह आ रही है।
क्या बात है।
बेटी बेटे बहुएं नाती पोते सभी मिलकर कुछ सरप्राइज देने की बात कर रहे थे। देखते हैं दो मार्च 2024।
<laughs>
24 के दिन क्या खास होने वाला है।
25 के दिन।
अच्छा, जब ये इंतज़ार करें तो सरप्राइज़ कैसे रहेगा? सोनाली बेटा ये बताओ।
यानी पर देखिए वो जो खुशी है ना कि हाँ कुछ तो भी खुसुर फुसुर चल रही है, फ़ोन पर बातचीत चल रही है।
चल रही है। अच्छा, एक बात तो है, अक्सर ऐसा भी होता है कि बच्चे इस तरीके की तैयारी करते हैं और कभी-कभी मम्मी पापा तो नहीं लगाना चाहिए क्योंकि पापा को नहीं पता चलता है, मम्मियों को पता चल जाता है और मम्मियाँ भी मज़ा लेती हैं कि चलो सरप्राइज़ बन, बना रहने दो, है ना।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
जब बच्चे देते हैं तो लेकिन माँ की आंख से समझ में आ जाता है बच्चों को कि माँ को तो पता चल गया था कि क्या चीज़ थी, कहाँ छुपाई गई थी, है ना।
हम्म हम्म।
तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तीन वर्ष पहले मैंने एक प्रिय मित्र को जन्मदिन के अवसर पर एक पौधा उपहार स्वरूप दिया था।
हम्म।
मित्र ने वो पौधा बगीचे में लगा दिया। आज वो पौधा काफ़ी बड़ा हो गया है।
हम्म।
हर वर्ष जन्मदिन पर मेरा मित्र मुझे याद करता है। तो ऐसा ही गिफ्ट होना चाहिए।
हम्म। क्या बात है। हम्म।
और जब हम लोगों ने प्रथमेश की बात की तो हमारे साथी को अपना बेटा याद आ गया। लिख रहे हैं कि मुझे मेरे बेटे की याद आ गई, इस समय वो बाहर गया हुआ है कॉलेज में एडमिशन के लिए।
हम्म। हम्म।
तो भाई एडमिशन हो जाए, ढेर सारी शुभकामनाएं।
क्या बात है। हम्म।
इसी के साथ दीजिए इजाज़त, स्वीकार कीजिए बुआ और नमस्कार।
Sonali Pathak का नमस्कार।
विविध भारती।